Hello friends, welcome to my channel KL study. Friends, target CTET 2022 EVS की हमारी नेक्स्ट क्लास रहेगी और इससे पिछली क्लास में हमने प्रमुख राज्यों के लोक नृत्य पढ़े थे, जहां से आपके सीटेट में क्वेश्चन बनते हैं। पिछली बार फसल त्यौहार से काफ़ी मात्रा में क्वेश्चन पूछे गए थे, तो इस बार भी पूछे ही जाएंगे, ठीक है। तो आज जितने भी राज्य रह गए हैं उनके हम प्रमुख लोक नृत्य और फसल त्यौहार पढ़ेंगे कि किस राज्य में कौन सा फसल त्यौहार मनाया जाता है, कौन सा लोक नृत्य वहाँ का प्रसिद्ध है, ठीक है। तो आइए देरी ना करते हुए शुरू कर लेते हैं अपना सेशन। और इससे पहले हमारी 18 क्लासेस हो चुकी हैं EVS की, जिसने भी वो क्लासेस नहीं देखी हैं एक बार ज़रूर देखें, ठीक है। यहाँ पर लिया गया है सबसे पहले केरल के प्रमुख लोक नृत्य। तो केरल में कौन-कौन से लोक नृत्य मनाए जाते हैं और केरल के अन्य उत्सव भी हम यहाँ पर देखते हुए चलेंगे। इसके अलावा भी अन्य उत्सव होते हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट हैं आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, यहाँ पर वही इंक्लूड किए गए हैं, ठीक है। तो देख लेते हैं केरल में कौन-कौन से लोक नृत्य मनाए जाते हैं, ठीक। तो सबसे पहले इसे हम ट्रिक के माध्यम से भी देखेंगे ताकि आपको याद रहे, और जिसको ट्रिक के माध्यम से याद नहीं करना वो ऐसे ही याद कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर दिया गया है के, केरल के लोक नृत्य में इसकी ट्रिक है करेले का आइटम और कथा, मतलब जो करेला होता है उसका आइटम और कथा, ठीक है। इस तरह से याद रखें। तो करेले से हो जाएगा आपका केरल, आइटम से हो जाएगा अट्टम, मोहिनी अट्टम और काली अट्टम। ये कहाँ के लोक नृत्य हमारे केरल के, ठीक है। यदि एग्जाम्स में हमें थोड़ी सी भी हिंट मिल जाती है तो हम सही ऑप्शन पर पहुंच जाते हैं, ठीक है। तो आइटम से अट्टम हो जाएगा, मोहिनी अट्टम और काली अट्टम। पूछा जाएगा आपसे कि मोहिनी अट्टम निम्न में से किस राज्य का लोक नृत्य है, ठीक है। तो कहाँ का है हमारा? केरल का। इसके बाद दिया है कथा, कथा से हो जाएगा हमारा कथकली, ठीक है। तो कथकली, अट्टम, मोहिनी अट्टम और काली अट्टम, ये सभी कहाँ के लोक नृत्य हमारे केरल राज्य के, ठीक है। इसके अलावा अन्य उत्सव, पिछली बार क्वेश्चन पूछा गया था कि जो बिसु उत्सव है, आपका मैचिंग वाला क्वेश्चन आया हुआ था और वहां पर दिया गया था, एक तरफ दिया था बिसु और दूसरी तरफ केरल, मतलब इस तरह से ऑप्शन था मैचिंग करने के लिए, ठीक है। तो याद रखना। यहाँ पर दिया है मकर विलक्कू, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है, ठीक है। बिसु, ओडम और थ्रुवा थीवा, ये उत्सव कहाँ के हमारे केरल के, ठीक है। तो याद रखना मोस्ट इंपोर्टेंट है, कहीं से भी क्वेश्चन आपका बन सकता है, ठीक है। तो मकर विलक्कू, विशु, ओडम और थ्रुवा थीवा, और जो ये लोक नृत्य हैं और ये अन्य उत्सव जो हैं हमारे, ये हर कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में आते हैं, ठीक है। तो इसलिए ये याद करना जरूरी हो जाता है। फिर नेक्स्ट दिया है आपका कर्नाटक। कर्नाटक के प्रमुख लोक नृत्य कौन कौन से हैं? तो इसकी ट्रैक हो जाएगी आपकी नाटक के गान, मतलब कोई भी नाटक हो उसमें गान तो होते ही हैं, ठीक है। तो नाटक से आपका कर्नाटक और गान से हो जाएगा हमारा यक्षगान। तो कर्नाटक का लोक नृत्य कौन सा है हमारा? यक्षगान है, ठीक है। इसके अलावा कर्नाटक में कौन कौन से उत्सव मनाए जाते हैं? तो कंबाला उत्सव याद रखना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है हम्पी महोत्सव, पट्टादकल डांस फेस्टिवल, ठीक है। तो ये डांस फेस्टिवल भी याद रखना, पूछा जा सकता है। तो कंबाला उत्सव यहाँ पर इम्पोर्टेंट है, जो कहाँ का है हमारा, कर्नाटक का, ठीक है। और कर्नाटक का लोक नृत्य कौन सा है, तो यक्षगान है, ठीक। नेक्स्ट है आपका तमिलनाडु। तमिलनाडु का पूछा गया था पिछली बार पोंगल। पोंगल निम्न में से किस राज्य में मनाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देख लेते हैं लोक नृत्य कौन से है, तो इसकी ट्रिक हो जाएगी तुम मिले भरत। इस तरह से ट्रिक याद रखेंगे, तुम मिले भरत, ठीक है। जब एग्जाम्स में आपको ऑप्शन देखेंगे तो ऑटोमेटिकली आपको ट्रिक याद आ जाएगी, तुम मिले भरत, तुम से तमिलनाडु और भरत से हो जाएगा भरतनाट्यम, ठीक है। तो भरतनाट्यम कहाँ का लोक नृत्य हमारा, तमिलनाडु का। इसके अलावा आपको याद रखना है जलीकट्टू, पोंगल, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना, ये दोनों तमिलनाडु के हैं। इसके अलावा ममल्लापुरम और फ्लोट फेस्टिवल, ठीक है। तो ये सब कहाँ के हमारे तमिलनाडु के प्रमुख उत्सव हैं, ठीक है। तो याद रखना तमिलनाडु का प्रमुख जो लोक नृत्य है यदि पूछा जाएगा तो वो है हमारा भरतनाट्यम, ठीक। नेक्स्ट है आपका आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य, इसकी ट्रैक हो जाएगी आपकी अंधेरे में कच्ची पूड़ी खाई, ठीक है। अंधेरे में कच्ची पूड़ी खाई, तो अंधेरे से हमारा हो जाएगा आंध्र प्रदेश, कच्ची से हो जाएगा हमारा कच्ची पूड़ी से कुचिपुड़ी, ठीक है। और अन्य उत्सव यहाँ के हैं उगाड़ी, विशाखा उत्सव, ठीक है। आपको पता होगा जो विशाखापत्तनम हमारा बंदरगाह है वो कहाँ पड़ता है, आंध्र प्रदेश, ठीक है, पूर्वी तट पर। तो इस तरह से ये तो याद रहेगा, ये याद रखना है आपको उगाड़ी। उगाड़ी कहाँ का है, आंध्र प्रदेश का है, ठीक है। और कुचिपुड़ी यहाँ का प्रमुख लोक नृत्य है, तो ये दोनों याद रखना। यदि पूछता है कि कुचिपुड़ी लोक नृत्य किस राज्य का है तो आंध्र प्रदेश का है, अंधेरे में कच्ची पूड़ी खाई, ठीक है। और उगाड़ी पर्व कहाँ पर मनाया जाता है आपका, आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट तेलंगाना का याद रखना, लुम्बिनी फेस्टिवल जो है वो तेलंगाना हैदराबाद में मनाया जाता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसे याद रखना, ठीक। नेक्स्ट है आपका यहाँ पर जितने भी लोक नृत्य अन्य उत्सव जो लिए गए हैं बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसी से आपका क्वेश्चन बनेगा। उड़ीसा के देख लेते हैं, उड़ीसा में पूछा जाता है यहाँ का प्रमुख लोक नृत्य कौन सा है, तो ये तो नाम से ही है, इसकी ट्रिक याद करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। तो उड़ीसा का ओडिसी और सवारी, या इस तरह से याद रखेंगे कि जो सवारियां होती हैं गाड़ियों में वो बहुत उड़ती हैं, ठीक है। तो उड़ीसा सवारी, उड़ीसा का कौन सा हो जाएगा, ओडिसी और सवारी, ठीक है। अन्य उत्सव में याद रखना आपको जगन्नाथ रथ यात्रा, ये तो सभी को पता है कि ये उड़ीसा में निकाली जाती है, ठीक है। नेक्स्ट आपका कोणार्क नृत्य महोत्सव, कोणार्क का सूर्य मंदिर आपने पढ़ा होगा, ठीक है, उड़ीसा। नेक्स्ट है आपका कलिंग महोत्सव, चंदन यात्रा और बाली यात्रा, ये सारे कहाँ के उत्सव हैं आपके उड़ीसा के, तो याद रखना, ठीक। नेक्स्ट आपका है पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल के प्रमुख लोक नृत्य कौन कौन से हैं, तो इसकी ट्रिक हो जाएगी आपकी बगुले की गंभीर काठी, बगुले की गंभीर काठी, तो बगुले से हो जाएगा हमारा बंगाल, पश्चिम बंगाल, ठीक है। गंभीर से गंभीरा और काठी से काठी, तो ये याद रहेगा आपको, बगुले की काठी या बगुले की गंभीर काठी, ठीक है। तो पूछा जाता है काठी लोक नृत्य किस राज्य का है, तो पश्चिम बंगाल का है, ठीक है। अन्य उत्सव यहाँ पर कौन कौन से मनाए जाते हैं, तो दुर्गा पूजा, ये क्वेश्चन पिछली बार बना हुआ था कि दुर्गा पूजा किस राज्य में प्रसिद्ध है, तो कहाँ पर, पश्चिम बंगाल, ठीक है।
दुर्गा पूजा, चरक पूजा, बसंत उत्सव और विष्णुपुर फेस्टिवल। तो ये सारे कहाँ के हमारे उत्सव? पश्चिम बंगाल के, ठीक है। और प्रमुख लोक नृत्य यदि पूछता है तो काठी इंपॉर्टेंट है, ठीक। नेक्स्ट है आपका यहाँ पर मणिपुर। मणिपुर के यदि लोक नृत्य पूछते हैं तो आपको याद रखना है मणि रख, मणि रख, ठीक है, मणि रख। तो मणि से हो जाएगा हमारा मणिपुरी, मणिपुर का है, ठीक है। तो मणिपुर का मणिपुरी, उड़ीसा का ओडिसी नाम से है ये तो। फिर दिया है रख, रख से आपको दो याद रखना है यदि पूछा जाए कभी, राखाल और राखत, ठीक है, यहाँ पर राखत हो जाएगा, ठीक है। तो ये कहाँ के हमारे मणिपुर के हैं, ये याद रखना, मणि रख, राखत और राखाल, ठीक, और मणिपुरी। नेक्स्ट आपका मेघालय का पूछा जाता है कभी भी यदि लोक नृत्य, तो याद रखना है आपको, इसकी ट्रिक हो जाएगी मेघ लाहो बांग्ला, मेघ लाहो बांग्ला। यकीन मानिए यदि आप एक दो बार ट्रिक पढ़ते हैं तो आपको ऑटोमेटिक आपके एग्जाम्स में ट्रिक याद रहेगी और आप सही ऑप्शन पर जा पाएंगे, ठीक। मेघ लाहो बांग्ला से मेघ से हो जाएगा हमारा मेघालय, लाहो से लाहो दिया गया है और बांग्ला से बांग्ला हो जाएगा, ठीक है। ये अब यहाँ पर कंफ्यूज करने के लिए आपको क्वेश्चन देंगे कि जो बांग्ला लोक नृत्य है वो किस राज्य का है, और आपको ऑप्शन में फर्स्ट ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा पश्चिम बंगाल का, ठीक है। लेकिन आपको याद रखना है जो बांग्ला लोक नृत्य है वो मेघालय का है। अन्य उत्सव है यहाँ पर, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ का, का पावलाम नोग क्रेम उत्सव जो है ये कहाँ पर मनाया जाता है आपका मेघालय में, ये याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट है आपका असम की जो इम्पोर्टेंट है, बिहू उत्सव तो आपका पूछा ही जाता है, ठीक है। तो ये तो सभी को पता है कि बिहू जो है आपका असम में मनाया जाता है। अब यदि आपसे डीपली क्वेश्चन पूछेगा तो पूछ लेगा कि जो बिहू उत्सव है ये भी तीन प्रकार का होता है, मतलब वर्ष में तीन बार मनाया जाता है। तो कह देंगे कि जो असम का नया वर्ष है वो किस बिहू उत्सव से शुरू होता है, ठीक है। तो याद रखना आपको, पहले तो इसके लोक नृत्य याद रखें असम के, बिहू, बिछुआ, नट पूजा, खेल गोपाल, कली, जहाँ भी आपको गोपाल देखने को मिलता है आपको असम लगा देना है, ठीक। बिहू, बिछुआ, नट पूजा, खेल गोपाल, कली गोपाल, अंकिया नाट्य इंपॉर्टेंट है, और नागा नृत्य, ये सभी कहाँ के लोक नृत्य हमारे असम के, ठीक है। अब हम थोड़ा सा बिहू के बारे में डीपली देख लेते हैं, यदि आपसे क्वेश्चन पूछे तो आपसे बनना चाहिए, ठीक है। तो बिहू जो है वो असम का एक उत्सव है, ठीक है। यहाँ पर वर्ष में यह तीन बार मनाया जाता है और तीनों बार जब वर्ष में मनाया जाता है तो उसके नाम भी अलग अलग होते हैं, तो आपको याद रखना है। बोहांग बिहू जिसे हम रोगाली बिहू कहते हैं, एक होता है माघ बिहू जिसे भोगाली बिहू कहते हैं, और एक होता है काती बिहू जिसे कोगाली बिहू कहते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जो बोहांग बिहू है या रोगाली बिहू है यह अप्रैल में मनाया जाता है और असम में जो नया वर्ष होता है फसल त्योहार का वो यहीं से शुरू होता है, ठीक है। तो पूछा जाएगा कि असम का नया वर्ष किस बिहू उत्सव से शुरू होता है, बोहांग बिहू से, ठीक है, जिसे रोगाली बिहू भी कहते हैं, ये अप्रैल में मनाया जाता है। इसका स्क्रीनशॉट ले लें आप ताकि आप इसे एक दो बार पढ़ेंगे तो आपका ये याद हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट है माघ बिहू या भोगाली बिहू, यह जनवरी में मनाया जाता है, ठीक है। और नेक्स्ट है आपका काती बिहू या कोगाली बिहू, तो ये आपका अक्टूबर में मनाया जाता है और इस त्यौहार में यहाँ का जो प्रसिद्ध नृत्य होता है बिहू वो किया जाता है, ठीक है, काती बिहू में। तो याद रखना।
जो बिहू उत्सव होता है असम में मनाया जाता है, वर्ष में तीन बार, इनके नाम याद रखना, ठीक है। अब नेक्स्ट देख लेते हैं हम अरुणाचल प्रदेश की, और ये पूछा जा सकता है अरुणाचल प्रदेश का प्रमुख लोक नृत्य कौन सा है, तो याद रखना इसकी ट्रिक हो जाएगी आपकी अरुण का मुखौटा युद्ध में दिखा। अरुण का जो मुखौटा बांध रखा था उसने वो कहाँ दिखा, युद्ध में, ठीक है। तो इस तरह से याद रख लेना, अरुण से हो जाएगा आपका अरुणाचल प्रदेश, मुखौटा से मुखौटा दिया गया है, और युद्ध से हो जाएगा युद्ध नृत्य, ये कहाँ पर किया जाता है, अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं हम नागालैंड का। नागालैंड के यदि आपसे लोक नृत्य पूछें तो इसकी ट्रिक याद रख लेना आप, नांग की चोंग नुखीली, ठीक है। तो इस तरह से नांग की चोंग नुखीली एक दो बार बोलेंगे याद हो जाएगा, ठीक है। तो नांग से हो जाएगा आपका नागालैंड, चोंग से हो जाएगा चोंग तो दिया गया है, नू से हो जाएगा नोरालिम, खी से हो जाएगा यहाँ पर खेवा, और ली से हो जाएगा यहाँ पर लीम, क्या हो जाएगा लीम, ठीक है। तो ये याद रखना। नेक्स्ट है आपका छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ का यदि प्रमुख लोक नृत्य पूछते हैं तो छत्तीस पांडव, याद रखना ट्रिक, छत्तीस पांडव, इस तरह से याद रहेगा, ठीक है। छत्तीस पांडव से छत्तीस से छत्तीसगढ़ हो गया और पांडव से पांडवानी हो गया, ठीक है। तो ये यहाँ पर आज आपके लोक नृत्य कंप्लीट होते हैं, ठीक है। जितने भी राज्यों के प्रमुख लोक नृत्य थे वो हमने दो वीडियो के माध्यम से आपको कवर करा दिए हैं। आपका यदि क्वेश्चन बनेगा तो यहीं से बनेगा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम देख लेंगे प्रमुख फसल त्यौहार करा देंगे। इसके बाद आपके कहाँ पर कौन से वस्त्र पहने जाते हैं, इससे भी आपका मैचिंग वाला क्वेश्चन बन जाता है। जैसे कह देंगे कि जो फिरन वस्त्र हैं वो किस राज्य में पहने जाते हैं, ठीक है, तो जम्मू कश्मीर दे देंगे कुछ भी। तो ये वस्त्र भी एक टॉपिक हम यहाँ पर रख लेंगे वस्त्र वाला और आपको कंप्लीट करा देंगे ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन गलत ना हो। और जितने भी आपके टॉपिक रह गए हैं जो आपकी NCERT में दिए गए हैं और जहाँ से भी आपके क्वेश्चन बनते हैं वो कराएंगे। इसके बाद हम पेडागॉजी की प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, किसकी, EVS की। EVS की पेडागॉजी कराएंगे जिसमें आपको एक समझ विकसित होगी कि किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और हमें कैसा आंसर लगाना है, ठीक है। फिर जब हमारी पेडागॉजी कंप्लीट हो जाएगी तो इसके बाद हम जितने भी हमने टॉपिक किए हुए हैं इनसे किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं पिछले मतलब एग्जाम्स में वो करेंगे और अन्य क्वेश्चन भी आपको करा देंगे ताकि आपकी एक बेहतर तैयारी यहाँ पर हो सके, ठीक है। आई होप आपको ये सेशन पसंद आया हो। Thank you.